हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा haryana board class 10 Social Science का Question Paper Design 2023-24 के सेशन के लिए। शुरू करते हैं वीडियो को। मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं CCL Chapter. लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दूं, अगर आपको क्लास टेंथ के किसी भी सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियो देखनी है या मॉडल पेपर सॉल्यूशन या Question Paper Design की वीडियो देखनी है, डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट के लिंक मिल जाएंगे, वहां से देख सकते हो। और ये सारी चीज़ें साथ में Old Question Paper वगैरह सब चीज़ें आपको डाउनलोड करनी है पीडीएफ में, तो गूगल पर जाकर सर्च कर लेना cclchapter.com। CCL Chapter लिखोगे तो भी आ जाएगी ऊपर ही वेबसाइट cclchapter.com। इस वेबसाइट पर आपको haryana board की सारी ज़रूरी चीज़ें मिल जाएंगी जो आपको एग्जाम में हेल्प करेंगी। शुरू करते हैं वीडियो को। देखो, हम यहाँ पे सारी चीज़ें जानेंगे, कौन से चैप्टर कितने नंबर के आएंगे। सामाजिक में आपकी चार किताबें हैं, चारों किताबों में से कौन सी किताब कितने नंबर की, कौन सा चैप्टर कितने नंबर का रहेगा। उससे पहले हम ये जान लेते हैं कि किस टाइप के क्वेश्चन कितने हमको मिलने वाले हैं। तो पहले देखते हैं पाँच नंबर वाले जो क्वेश्चन हैं, बड़े-बड़े क्वेश्चन, वो आएंगे चार क्वेश्चन, यानी चार किताबें, सभी किताबों से एक एक क्वेश्चन आपको दिया जाएगा। और internal option will be given in all the question, सभी क्वेश्चन में और करके एक एक्स्ट्रा क्वेश्चन दिया जाएगा जो पहले नहीं देते थे, अब की बार कर रहा है इन्होंने ये चीज़ भी। और ये रहेगा आपका बीस नंबर का। तीन तीन नंबर वाले क्वेश्चन होंगे पाँच, पंद्रह नंबर का रहेगा ये, जिसमें हिस्ट्री से दो क्वेश्चन आएंगे, जियोग्राफी से दो, जियोग्राफी आपको ये तो पता होगा, हिस्ट्री यानी इतिहास, जियोग्राफी यानी भूगोल, पॉलिटिकल साइंस यानी कि राजनीति विज्ञान और इकोनॉमिक्स यानी अर्थशास्त्र। ठीक है, कहीं तो भी इसमें कंफ्यूज हुए रहो। तो हिस्ट्री से दो आएंगे, जियोग्राफी से दो आएंगे और पॉलिटिकल साइंस से एक आएगा। अर्थशास्त्र से कोई क्वेश्चन, इकोनॉमिक्स से कोई क्वेश्चन नहीं मिलेगा। इसमें जो है very short answer type question आएंगे, दो दो नंबर वाले छः क्वेश्चन जो कि होंगे बारह क्वेश्चन, बारह नंबर के। हिस्ट्री में से दो आएंगे, जियो में से दो, पॉलिटिकल में से एक क्वेश्चन और इकोनॉमिक्स में से भी एक क्वेश्चन देखने को मिलेगा। एमसीक्यू, एमसीक्यू जो है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, ये आएंगे आपके बीस, जिसमें आपको छः तो मिलेंगे हिस्ट्री में से, तीन मिलेंगे जियोग्राफी में से, सात मिलेंगे पॉलिटिकल साइंस से और चार मिलेंगे इकोनॉमिक्स में से। टोटल आपके पेपर में बीस एमसीक्यू देखने को मिलेंगे। उसके बाद केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन, ये नया पैटर्न है सीबीएसई बेस्ड। ये चार क्वेश्चन, चार नंबर के दो क्वेश्चन आएंगे, आठ नंबर का रहेगा। एक क्वेश्चन तो आपका आएगा पॉलिटिकल साइंस से और एक आएगा इकोनॉमिक्स में से। ठीक है, उसके बाद में एक मैप का आएगा। मैप के अंदर जो है one location based question consist two section A and B will be asked from history and geography. ठीक है, दो नंबर का तो आएगा हिस्ट्री में से, तीन नंबर का आएगा आपका जियोग्राफी में से। इस तरीके से आपका जो है टोटल पाँच नंबर का रहने वाला है। अब यहाँ पे एक चीज़ जरूर ध्यान रखना, मॉडल पेपर देख लेना, केस स्टडी बेस्ड वाले मैंने करा रखे हैं अच्छे से।
मैप स्किल भी थोड़ा अजीब टाइप से है, वो क्या है ध्यान से समझो। ए और बी सेक्शन, मतलब आपको पॉइंट दे देंगे, कुछ कुछ एक मैप देंगे बेसिकली वो खुद से और पेपर के अंदर ही, उसमें आपको पॉइंट मार्क करेंगे और बोलेंगे यहाँ पर बताओ यहाँ पर क्या था, मतलब जगह का नाम बता दो। और ख़ास तौर पे आपको ध्यान रखना वो हिस्ट्री का, हिस्ट्री का कोई इवेंट ही आपको वहाँ पे देखने को मिलेगा, ठीक है। बड़े बड़े इवेंट जो हुए ना उनकी लोकेशंस आपको मैप पर भी याद होनी चाहिए। वैसे मैंने मैप के लिए वीडियो बना रखी है तो प्लेलिस्ट से जाके देख लेना, आपको अच्छे से समझ आ जाएगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वाली प्लेलिस्ट में। अब देखते हैं कि आपकी जो किताबें हैं उनमें से कौन सा जो सेक्शन है वो कितने नंबर का रहने वाला है। तो आपका जो कोर्स स्ट्रक्चर है इसमें जो पहली किताब है ये मैं हिंदी में भी करा दूंगा पाठों के नाम, ताकि आपको जो है कन्फ्यूजन ना हो चैप्टर्स में कि कौन सा चैप्टर का नाम क्या है, हिंदी में क्या बोलते हैं। आपकी जो बुक है हिस्ट्री की भारत एंड द वर्ल्ड, इसके शुरू के तीन चैप्टर, ये चैप्टरों के नंबर एग्जैक्ट है जो आपकी बुक में है। तो शुरू के तीन चैप्टर आएंगे सात नंबर के, इनकी मर्जी कोई से में से कितना का पूछे, ठीक है। चार चार पाँच और छः, ये तीन चैप्टर आएंगे सात नंबर के। सात आठ और नौ, ये तीन चैप्टर आएंगे नौ नंबर के, यानी कि नौ और सात और सात, इतने नंबर की आपकी टोटल हिस्ट्री आने वाली है। डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स यानी पॉलिटिकल साइंस आएगी, शुरू के तीन चैप्टर में आएंगे बारह नंबर के, और ये चौथा और पांचवा चैप्टर आएगा नौ नंबर का। ये जो है मैं चैप्टर्स आप लिख देख लेना, बुक में क्रॉस चेक कर लेना। नंबरिंग भी सेम मिलेगी अगर आपने नई बुक ले रखी है, कोई गड़बड़ नहीं होगी। पुरानी बुक ले रखी है तो चैप्टर्स कटे हुए हैं बीच में से, पता होगा आपको, तो वो जो है क्रॉस चेक कर लेना अपने नाम जो भी हैं। नेक्स्ट है कॉन्टेम्प्रेरी इंडिया यानी जियोग्राफी, इसके जो शुरू के तीन चैप्टर है वो आएंगे आठ नंबर के। एग्रीकल्चर और ये आएगी सात नंबर, जिसमें से एग्रीकल्चर में से ही ज़्यादा आता है, पाँच नंबर का एक बड़ा क्वेश्चन इसमें से ही मिलता है most of the time. Unit three manufacturing industries और life line of national economy आएगी छः नंबर की। अब उसके बाद में है लास्ट बुक हमारी, वो है अर्थशास्त्र इकोनॉमिक्स। तो इकोनॉमिक्स में शुरू के तीन चैप्टर आएंगे आठ नंबर के और चौथा चैप्टर आएगा सात नंबर का, इसमें से ही बड़ा क्वेश्चन भी देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपका जो है ये रहने वाली है ये बुक का सेक्शन पार्टीशन। अब देखते हैं जो हिंदी मीडियम में जिन्होंने ले रखी है वो भी देख लो एक बार। इतिहास वाली जो किताब है आपकी, शुरू के तीन चैप्टर हैं, चैप्टरों के नाम अपने क्रॉस मैच करते रहना बैठ के किताब में से, वीडियो पॉज करके देख लेना। सात नंबर का आएगा शुरू के तीन चैप्टर, चार और पाँच और छः आएंगे सात नंबर के, सात आठ नौ ये आएंगे नौ नंबर के। इसमें खास तौर पे आंदोलन वाले चैप्टर पे थोड़ा ज़्यादा ध्यान रखना, क्योंकि इसमें से ही ज़्यादा ये लोग पूछेंगे, बड़ा क्वेश्चन अगर पूछना होगा इनको। लोकतांत्रिक राजनीति में शुरू के दो, शुरू के जो है तीन चैप्टर हैं वो आएंगे आपके बारह नंबर के, चौथा और पांचवा चैप्टर आएगा नौ नंबर का।
जिसमें ज़्यादा राजनीतिक दल वाले में से आते हैं। इसमें समकालीन भारत यानी भूगोल में जो है शुरू के तीन चैप्टर आएंगे आठ नंबर, चौथा और पांचवा चैप्टर सात नंबर और छठा और सातवां छः नंबर के जो है क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। शुरू इनमें जो है ना पहले चैप्टर में से ज़्यादा आते हैं, तीसरे में से तो बहुत कम आता है और तीसरे में से मैप वगैरह तो पूछ लेते हैं कभी कभार। अब जो है यहाँ पर चौथे चैप्टर में से आता है इंपॉर्टेंट जो चैप्टर है, और इधर जो है आपका ये राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था की जीवन रेखा ये वाले में से ज़्यादा आता है। अब जो है चौथा जो फोर्थ बुक है जो हमारी अर्थशास्त्र की, उसमें जो शुरू के तीन चैप्टर है वो आएंगे आठ नंबर, चौथा और पांचवा जो चैप्टर है वो आएंगे सात नंबर। इस तरीके से आपका जो पूरा पेपर है वो आपका अस्सी नंबर का रहेगा। बीस की लगेगी असेसमेंट, सौ नंबर आपकी मार्कशीट में शो करे जाएंगे और आपके जो टॉप फाइव सब्जेक्ट है उनके फिर आपको मार्क्स कंसिडर करके आपकी परसेंटेज बताई जाएगी। आई होप समझ में आ गया होगा सारी चीज़ें, कैसे मार्किंग स्कीम है, कौन सी बुक कितने नंबर की क्या आ रही है, वो सारी चीज़ें आप कैलकुलेट कर लेना। जैसे देखो यहाँ पे कैलकुलेट तो कर ही लोगे तुम लोग, वीडियो देखी है तो आठ और सात जैसे इकोनॉमिक्स अर्थशास्त्र है पंद्रह नंबर की है, पंद्रह नंबर की आएगी। समकालीन भारत है आठ और सात पंद्रह और छः इक्कीस, तो इक्कीस नंबर की आएगी। तो इस तरीके से आप जोड़ लेना सारों को और आपको एग्जैक्टली पता लग जाएगा कौन सी किताब कितने की है। आई होप समझ में आ गया होगा। और हाँ, अगर कोई स्टूडेंट चैनल पर नया है, सब्सक्राइब नहीं कर रखा, भाई कर ले यार सब्सक्राइब तू भी, तो क्योंकि इसी चैनल पर आपको सारी वीडियोस मिलेंगी, सारे अपडेट हरियाणा बोर्ड के मिलेंगे इसी चैनल पर, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, पेपर सॉल्यूशन सब कुछ मिलेगा आपको इसी चैनल के ऊपर। सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो कर लो, ठीक है। मिलते हैं नई वीडियो में, बाय बाय।